हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम भारतीय रुपीस के सिंबल को अपने Windows 10 ऑपरेटिंग के किसी भी सॉफ्टवेयर में बहुत ही सिंपल तरीके से किस तरह से टाइप कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल होने वाला है। तो सबसे पहले मैं जाऊंगा किसी भी सॉफ्टवेयर में, तो मैं नोटपैड में चले जाता हूँ। आप किसी भी सॉफ्टवेयर में चले जाइए, यहाँ पे जाइए। तो यहाँ पे अगर आप एक की होती है ऑल्ट कंट्रोल ऑल्ट और 4, वो प्रेस करेंगे तो रुपीस का सिंबल आना चाहिए, लेकिन ज़्यादातर कंप्यूटर्स में ये नहीं आता। तो मैं यहाँ पे प्रेस कर लेता हूँ कंट्रोल ऑल्ट 4, तो देखिए कुछ और ही की आ चुकी है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है? क्योंकि आपने जो कीबोर्ड सेलेक्ट किया है अपने विंडोज़ को इंस्टॉल करते वक्त वो इंडियन नहीं है, वो यूनाइटेड स्टेट या फिर यूके ऐसा कुछ है, इसी के कारण ये प्रॉब्लम आ रही है। देखिए यहाँ पे आपको कीबोर्ड होता है, देखिए यहाँ पे इंग्लिश जहाँ पे लिखा है वहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम है, तो इसके कारण ये हो रहा है, या फिर यूके होगा, यूएस होगा, कुछ भी हो सकता है। तो आप इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल तरीका है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम जाएंगे स्टार्ट में। मैं पहले इसे मिनिमाइज कर लेता हूँ। तो हम जाएंगे पहले स्टार्ट में और यहाँ पे टाइप करेंगे सेटिंग्स और सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे सेटिंग्स आ चुके हैं। तो इस सेटिंग्स के अंदर हमें ढूंढना है time and language. Time and language को जाएंगे तो मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेज, तो लैंग्वेज के ऊपर आपको जाना है। तो इस लैंग्वेज के अंदर देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा ऐड लैंग्वेज, और जो कोई भी लैंग्वेज आपने इंस्टॉल करते वक्त, Windows 10 इंस्टॉल करते वक्त डाली होगी वो यहाँ पे होगी। तो अब हम चाहते हैं और एक कीबोर्ड यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं जो इंडियन होगा। तो यहाँ पे मैं ऐड लैंग्वेज को जाऊंगा और यहाँ पे मैं डालूंगा इंग्लिश, हम इंग्लिश ही रखेंगे। तो यहाँ पे इंग्लिश के अंदर बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं। तो हमें चाहिए इंडियन, जहाँ पे इंग्लिश और ब्रैकेट में इंडियन लिखा होगा उस कीबोर्ड को हम सेलेक्ट कर देंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद इतने सारे ऑप्शन को ही आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप set as a my Windows display language भी कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नहीं किया तभी भी चलेगा। और उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल के ऊपर चले जाइए। तो देखिए कुछ ही क्षणों में यहाँ पे आपकी लैंग्वेज इंग्लिश इंडियन सेलेक्ट हो चुकी है। तब यहाँ से इसका काम पूरा हो चुका है, इसे हम क्लोज कर लेंगे। तो उसके बाद आपके डेस्कटॉप के ऊपर देखिए यहाँ पे 2-3 जो कोई भी लैंग्वेज के कीबोर्ड आपने सेलेक्ट किए होंगे उसके ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और इस बार आप इंडियन कीबोर्ड को सेलेक्ट कीजिए, इंग्लिश इंडियन, ओके, उसे सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद जिस सारे सॉफ्टवेयर में जाना चाहते हो वहाँ पे जाइए और यहाँ पे हमें क्या टाइप करना है, ऑल्ट कंट्रोल ऑल्ट और 4। में मेरे जो वर्चुअल कीबोर्ड होता है उसके ऊपर आपको दिखा देता हूँ।
जो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड कहते हैं उसके ऊपर आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए इसे यहाँ पे रखिए और उसके बाद हमें प्रेस करना है कंट्रोल, उसके बाद ऑल्ट और उसके बाद 4 दबाना है। तो मैं कंट्रोल दबा देता हूँ, तो उसके बाद मैंने ऑल्ट दबा दिया और उसके बाद देखिए यहाँ पे रुपीज़ का सिंबल ऑटोमेटिकली आ चुका है। तो उसके ऊपर देखिए यहाँ पे 4 है, मैं ऑल्ट दबाता हूँ वैसे ही ये रुपीज़ का सिंबल हो जाता है 4 की जगह। देखिए तो देखिए इसको टाइप कीजिए कंट्रोल ऑल्ट 4 में फिर से दबाता हूँ, कंट्रोल ऑल्ट 4, कंट्रोल ऑल्ट 4। आप सभी ठिकान सभी जगह पर आपको कंट्रोल ऑल्ट 4 दबाने के बाद आपके सामने रुपीज़ का सिंबल आ चुका है। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था रुपीज़ का सिंबल अपने विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में टाइप करने का, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।